नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News और मैं हूं आपके साथ दिव्यांशी गौड़। पेश है इस वक्त राजस्थान की खास खबरें।
राजस्थान हाईकोर्ट ने संजीवनी क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी से जुड़ी एक याचिका में सोसाइटी के विक्रम सिंह, केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत और अन्य पदाधिकारियों को नोटिस जारी कर जवाब तलब किया है। सोसाइटी में कई निवेशकों ने राशि जमा करवाई और यह याचिका संजीवनी संघ की ओर से दायर की गई थी। याचिका में बताया गया कि सोसाइटी ने उनसे निवेश करवाकर छल कपट किया और इस मामले की जांच ईडी सीबीआई से करवाने का आग्रह किया और साथ ही सोसाइटी की संपूर्ण संपत्ति पर रिसीवर नियुक्त किया जाए। जस्टिस विजय विश्नोई ने विक्रम सिंह, केंद्रीय मंत्री शेखावत सहित संबंधित पदाधिकारियों को नोटिस जारी किए हैं। किसान दिवस पर किसान आंदोलन को लेकर सीएम अशोक गहलोत ने मोदी सरकार पर हमला किया। गहलोत ने बुधवार को एक ट्वीट के जरिए कहा कि एनडीए सरकार सर्दी के मौसम में आंदोलन कर रहे किसानों की पीड़ा को समझे और नए कृषि कानूनों को वापस ले। गहलोत ने कहा कि किसान एवं कृषि देश की अर्थव्यवस्था की मुख्य धुरी है और उनका उत्थान राज्य सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। गौरतलब है कि दिल्ली में किसान आंदोलन को लगभग एक माह होने को है, लेकिन अभी तक उसका कोई हल नजर नहीं आ रहा। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के जन्म दिवस 25 दिसंबर को प्रत्येक मंडल स्तर पर भाजपा सुशासन दिवस मनाएगी। इस मौके पर किसानों के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की महत्वाकांक्षी योजना के अंतर्गत किसान मित्र के रूप में 9 करोड़ किसान परिवारों को 18,000 करोड़ रुपए का हस्तांतरण सीधे उनके बैंक खातों में किया जाएगा और इसको लेकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की जाएगी। राजस्थान में मंगलवार को टोल प्लाजा पर दिल दहला देने वाला हादसा हुआ। इस हादसे का वीडियो सोशल मीडिया में तेजी से वायरल हो रहा है। हादसा दौसा जिले के मनोहरपुर कोथुन नेशनल हाईवे पर स्थित टी टोली पर टोल प्लाजा पर हुआ। हालांकि गनीमत रही कि हादसे में किसी की जान नहीं गई। दरअसल एक परिवार कार में सवार होकर सवाई माधोपुर से जयपुर जा रहा था। कार टोल प्लाजा पर टोल टैक्स के लिए खड़ी हुई थी और तभी पीछे से तेज रफ्तार से आए एक मिनी ट्रक ने कार को टक्कर मार दी। हादसा इतना भयानक था कि ट्रक कार को करीब 100 मीटर तक घसीटता हुआ ले गया। पेयजल के लिए इंदिरा गांधी नहर पर निर्भर प्रदेश के 9 जिलों को आने वाली गर्मियों में पानी की किल्लत का सामना करना पड़ेगा। पंजाब ने अपने हिस्से की नहर की मरम्मत का कार्य तय कर दिया है और इसके तहत मार्च के तीसरे सप्ताह से 70 दिन की नहरबंदी फाइनल हो गई है। बीकानेर, हनुमानगढ़, चूरू, नागौर, झुंझुनू, जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर पूरी तरह और श्री गंगानगर का कुछ हिस्सा इस नहरबंदी से प्रभावित होगा। सबसे ज्यादा दिक्कत बीकानेर और जोधपुर शहर को होगी क्योंकि दोनों ही जगह 20 दिन से ज्यादा जल भंडारण की क्षमता नहीं है।
किसान आंदोलन पर लखनऊ से दिल्ली तक एक्शन के 28वें दिन संघर्ष जारी है। संयुक्त किसान मोर्चा ने 5 सदस्यों की एक कमेटी बनाई है। किसान नेताओं की यह कमेटी तय करेगी कि सरकार से जो प्रस्ताव बातचीत का मिला है उस पर बातचीत हो या नहीं, और अगर हो तो उसकी रूपरेखा क्या हो। यह 5 सदस्यीय कमेटी सरकार के प्रपोजल को लेकर ड्राफ्ट तैयार करेगी और उसके बाद उस ड्राफ्ट को लेकर 40 किसान नेताओं की मीटिंग होनी है। तेजी से बढ़ते साइबर क्राइम को देखते हुए प्रदेश के 1500 पुलिसकर्मियों को ट्रेन किया जाएगा। इसके अलावा नए भर्ती होने वाले पुलिसकर्मियों के कोर्स में भी बदलाव होगा और साइबर क्राइम की परीक्षा में अंक बढ़ाए जाएंगे। राजस्थान पुलिस अकादमी के निदेशक एडीजी राजीव शर्मा ने कहा कि साल भर में प्रदेश के हेड कांस्टेबल से लेकर इंस्पेक्टर तक 1500 पुलिसकर्मियों को साइबर क्राइम रोकने के लिए ट्रेन किया जाएगा। महिलाओं और बच्चों के खिलाफ साइबर क्राइम को देखते हुए प्रत्येक जिले के पुलिसकर्मियों को 3 दिन की ट्रेनिंग देंगे और फिर उन्हें पुलिसकर्मियों में से ही चयन कर 5 दिन की ट्रेनिंग दी जाएगी। एक सप्ताह में एक कोर्स पूरा करने का टारगेट रखा गया है। इसके अलावा सभी थानों में 1 या 2 पुलिसकर्मी साइबर क्राइम के एक्सपर्ट्स होंगे। और अब खबरें श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। श्रीगंगानगर में कोविड-19 के चलते शिक्षा के लिए कक्षाएं लगाने पर पाबंदी होने के बावजूद परफेक्ट कोचिंग सेंटर पर विद्यार्थियों की कक्षाएं लगाई जा रही थी। इसकी सूचना मिलने पर तहसीलदार संजय अग्रवाल और जवाहर नगर पुलिस थाना प्रभारी विश्वजीत सिंह मौके पर पहुंचे। उपखंड अधिकारी उमेश सिंह रत्नू ने बताया कि प्रशासनिक व पुलिस अधिकारियों ने मौके पर जांच की तो कोचिंग की कक्षाएं चल रही थी। इस संबंध में कोचिंग सेंटर का रिकॉर्ड लेकर सरकार की ओर से जारी गाइडलाइन के तहत कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बताया कि कई दिनों से कोचिंग सेंटर पर विद्यार्थियों की कक्षाएं लगाने की सूचना मिल रही थी। ऐसे में आज तहसीलदार और पुलिस को मौके पर भेजकर तस्दीक करवाई गई। गाइडलाइन की पालना नहीं करने पर संस्थान के खिलाफ कार्रवाई करने का प्रावधान है। श्रीगंगानगर में सिविल लाइंस के जर्जर सरकारी भवनों पर लोगों के कब्जों की जांच पड़ताल करने के लिए प्रशासनिक अधिकारी आज दोपहर मौके पर पहुंचे। सरकारी भवनों पर प्राइवेट लोगों के कब्जों को हटाने की कवायद जिला प्रशासन कर रहा है। जानकारी के अनुसार एडीएम प्रशासन डॉक्टर गुंजन सोनी, तहसीलदार संजय अग्रवाल, सार्वजनिक निर्माण विभाग व सामान्य शाखा के कर्मचारियों के साथ सिविल लाइंस में पहुंचे। एडीएम ने पीडब्ल्यूडी द्वारा असुरक्षित घोषित किए गए भवनों का निरीक्षण करते हुए इनसे हुए कब्जों की जानकारी ली। सिविल लाइंस के अधिकांश मकानों से लोग दरवाजे, स्लफ, बिजली की तारें, खिड़कियां उखाड़ कर ले जा चुके हैं। हनुमानगढ़ जिले के पल्लू कस्बे में आज सुबह उस वक्त हड़कंप मच गया जब हवा के साथ अजीब सी दुर्गंध व जलन लोगों को महसूस होने लगी। जैसे जैसे हवा आगे बढ़ रही थी उसके साथ ही धुएं का गुबार कस्बे की तरफ बढ़ गया और इससे पूरे कस्बे को अपनी चपेट में ले लिया। इससे लोगों को आंखों में जलन और सांस लेने में काफी दिक्कत महसूस होने लगी। इस दौरान पता लगा कि यह जहरीला धुआं एक ट्रक पलटने की वजह से आ रहा है। सूचना मिलने पर पल्लू पुलिस मौके पर पहुंची।
श्रीगंगानगर एसीबी ने बुधवार को अनूपगढ़ में मरुधरा ग्रामीण बैंक में संविदा पर कार्यरत ऑफिस बॉय को रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार कर लिया। उससे केसीसी की एवज में 4000 रुपए की रिश्वत मांगी थी। मौके से एसीबी ने 1500 रुपए बरामद किए हैं। आरोपी 2000 रुपए पहले ले चुका था। शिकायत के सत्यापन के बाद एसीबी ने आज आरोपी को दबोच लिया। डीएसपी वेद प्रकाश लकोटिया ने बताया कि एसीबी ने आज सुबह अनूपगढ़ स्थित मरुधरा ग्रामीण बैंक के ऑफिस बॉय राकेश कुमार निवासी वार्ड नंबर 19 को रिश्वत लेते हुए पकड़ लिया। इस संबंध में मनप्रीत सिंह ने शिकायत दी थी। श्रीगंगानगर जिला अस्पताल परिसर के निकट प्रस्तावित मेडिकल कॉलेज की भूमि में बने रेड क्रॉस सोसाइटी के भवन को खाली करने के लिए सोसाइटी के सचिव को पत्र लिखा गया। जिला अस्पताल के पीएमओ डॉक्टर केएस कामरा ने सचिव को लिखे गए पत्र में कहा कि सरकार के निर्देशानुसार सोसाइटी का भवन खाली करवाया जाना है और ऐसे में सोसाइटी के सचिव सीएमएचओ से समन्वय स्थापित करके सोसाइटी के भवन को खाली करवाएं ताकि मेडिकल कॉलेज निर्माण के कार्यों को आगे बढ़ाया जा सके। सादुलशहर कस्बे में अबोहर हनुमानगढ़ रोड पर खैरूवाला गांव के पास टोल नाके पर सुबह 10 बजे किसानों ने कब्जा कर धरना लगा दिया और इसके साथ ही वाहनों की आवाजाही फ्री करवा दी गई। धरने की अगुवाई माकपा नेता पालाराम नायक, भाखड़ा संघर्ष समिति के अध्यक्ष महेंद्र प्रताप सिंह ढिल्लो, अखिल भारतीय किसान सभा के तहसील अध्यक्ष कोर सिंह सिद्धू, खैरूवाला गांव के सरपंच शमशेर अली ने की। केंद्र सरकार के किसान विरोधी कृषि कानूनों के खिलाफ चल रहे आंदोलन के अंतर्गत अखिल भारतीय किसान संघर्ष समिति की ओर से बुधवार को एक दिन का उपवास रखा गया। इस दौरान श्रीगंगानगर के साधुवाली में गाजर उत्पादक किसान व 36 बीबी के सरपंच वकील सिंह, अखिल भारतीय किसान संघ के मास्टर रिशपाल सिंह, सुभाष सहगल, किसान संघर्ष समिति के सचिव अमर सिंह विश्नोई, रामेश्वर कड़वासरा, जीत सिंह आदि ने भूख हड़ताल रखी। रायसीनगर क्षेत्र में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने कृषि कानून बिल के विरोध में बुधवार को उपखंड अधिकारी के माध्यम से तहसीलदार अमर सिंह को वापस ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में कृषि कानून बिल वापस लेने की मांग की गई। कांग्रेस नेता श्रवण पारिक ने कहा कि नए कृषि कानूनों से किसानों को नुकसान होगा तथा महंगाई और बेरोजगारी बढ़ेगी। इस अवसर पर किशोर बारूपाल, मांगीलाल मेघवाल सहित बड़ी संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ता उपस्थित थे। श्री करणपुर नगर पालिका के नए भवन में हवन पूजा कर पालिका के नवनिर्वाचित अध्यक्ष रमेश कुमार बंसल व उपाध्यक्ष अशोक कुमार ने कार्यभार संभाल लिया। गौरतलब है कि करीब 30 वर्षों पश्चात करणपुर नगर पालिका में कांग्रेस का पालिका अध्यक्ष चुना गया है। आज सुबह 11 बजे के करीब नगर पालिका में करणपुर विधायक सरदार गुरमीत सिंह कुन्नर मुख्य अतिथि के रूप में पहुंचे। कुन्नर ने सभी भाजपा, कांग्रेस में निर्दलीय पार्षदों को माला पहनाकर स्वागत कर साथ ही कांग्रेस पार्टी के पालिका अध्यक्ष रमेश कुमार बंसल और उपाध्यक्ष पद के निर्विरोध निर्वाचित अशोक कुमार को पालिका के नए भवन में अपना कार्यभार संभाला।
श्रीगंगानगर में ईसाई समाज की ओर से प्रभु यीशु के जन्मदिन के उपलक्ष्य में मनाया जाने वाला क्रिसमस का त्योहार इस बार कोरोना महामारी के कारण घरों पर ही मनाया जाएगा। इसके लिए तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। लोग सांता क्लॉज की पोशाक, क्रिसमस ट्री, उपहार और अन्य सामान की खरीदारी कर रहे हैं। इस बार सेक्रेड हार्ट चर्च में क्रिसमस के त्योहार पर कोई आयोजन नहीं होगा। इस कारण रंग रोगन और सजावट का काम भी नहीं करवाया गया है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
इसी प्रकार की नई खबरों से जुड़े रहने के लिए अगर आपने हमारा चैनल SBT news subscribe नहीं किया है तो जल्दी से जल्द इसे सब्सक्राइब करें और जुड़े रहिए इसी प्रकार की तमाम बड़ी खबरों से। नए नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।